नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज आपके साथ हम चर्चा करेंगे एक अहम डेवलपमेंट की कि किस तरह से G-7 का जो समिट हुआ, फोर्टी नाइन्थ समिट हुआ Japan के हिरोशिमा में, और उसमें भारत सहित नौ देश गेस्ट इनवाइटीज थे। मतलब क्या है इसका और किस तरह से G-7 ने हिरोशिमा की धरती पर शांति की जगह युद्ध, युद्ध और युद्ध की बात की, Ukraine से लेकर रूस से लेकर China तक निशाने पर क्यों रखा गया इन देशों को, आखिर हासिल क्या है और भारत यहां पर क्या कर रहा था, उसकी भूमिका क्या है, आइए बात करते हैं। प्रबीर, आज हम बात करेंगे G-7 का जो समिट हुआ, फोर्टी नाइन्थ समिट हुआ Japan के हिरोशिमा में, इसका हासिल क्या। दर्शक देख सकते हैं कि हमने G-7 के जो देश हैं उनको दिखा रखा है। दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था, आर्थिक पैक्ट है ये, आर्थिक गठबंधन है, इसका हासिल क्या है इस समय?
देखिए, पहली बात तो G-7 है कौन, पहली बात जो हमें करनी चाहिए, तो इसको एक सेंटेंस में कह सकते हैं, जो कि एक्स कॉलोनियल देश है, जो एक ज़माने में दुनिया के ऊपर हावी हुए थे, और जो सेटलर कॉलोनियल देश है, जो यूरोप से लोग आए, बसे और ओरिजिनल बसिंदों को वहाँ से निकाल दिया, ख़त्म कर दिया, उनकी जमघट है और उसमें Japan शामिल है, जिसकी भी एक कॉलोनियल भूमिका एशिया में रह चुका है। तो उसको एक ऑनररी वाइट का दर्जा वो देते हैं दुनिया में। तो ये G-7 है। एक ज़माने में आर्थिक रूप में ये दुनिया पे हावी थे, पर इस वक्त ब्रिक्स देशों की अगर परचेजिंग पावर पैरिटी की बात करें, खरीदने की शक्ति दे के हिसाब से देखें, तो इस वक्त ब्रिक्स देश, जो पांच देश है, चीन, Russia, भारतवर्ष, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका, इनकी परचेजिंग पावर पैरिटी जो है के हिसाब से ये G-7 से बड़ा इकोनॉमी है।
जी,
तो ये पहले की जो स्थिति थी, आज ये स्थिति नहीं है।
और जब G-7 बना और आज जब हम बात कर रहे हैं
पर वो अभी भी समझते हैं कि हम दुनिया पे हावी है और हम ही चला रहे हैं, और जिसके बार बार वो जिक्र करते हैं कि international order, rule based international order, जिसके रूल्स G-7 तय करेगा, ये है।
और हम ही चला रहे हैं
तो देख, देखते हैं उनका कम्युनिके क्या है।
हाँ जी, क्योंकि ये बहुत, हाँ, क्योंकि आप जो कह रहे हैं तकरीबन अगर उनका जो रेजोल्यूशन है अगर हम देखें ध्यान से, जो दो अहम, मुझे जो दो अहम दिखाई दिए वो हमने निकाल के रखे हैं दर्शकों के लिए, ताकि ये पता चले कि G-7 का हासिल क्या। पहला देखिए कि क्या हासिल है। वहां पर उन्होंने बोला कि हम Ukraine को सपोर्ट करेंगे। कब तक सपोर्ट करेंगे की बात नहीं हुई, बहुत हथियारों के लेन देन की भी बात हुई, जबकि यह है आर्थिक platform।
As long as it takes, जब तक चाहिए, जब तक Ukraine लड़ सकता है, हमको हथियार देंगे, उनको आर्थिक सहायता देंगे।
yes,
पहला आपने जो लिखा है, पहला घोषणा है।
ये पहला, ये पहली घोषणा है, पहली घोषणा है जी।
जबकि ये ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर अब जियो स्ट्रेटेजिक इश्यूज की डिस्कस करें। ये तो आर्थिक इश्यूज डिस्कस करने के लिए G-7 बनी थी, जिसका एक्सटेंशन बाद में जी ट्वेंटी हुआ था।
क्योंकि हमने यहाँ देखा कि सबसे बड़ी जो खबर भी बनी वो यही Ukraine युद्ध को लेकर बनी, और जिस तरह से zelensky आए, जिस तरह से उनकी आवभगत हुई, सारी खबरें जो तकरीबन भारत सहित तमाम मीडिया में गई वो यही गई कि बस Ukraine है।
एक तो Ukraine इसका एक बिंदु रहा है जो नेटो का यूरोपियन क्षेत्र है, एक हिसाब से नेटो की जो लड़ाई चल रही है इस वक्त रूस के खिलाफ, जिसका पटभूमि कह सकते हैं Ukraine है, तो वो लड़ाई चलेगा जब तक चला सकते हैं, इसकी घोषणा पहला घोषणा है।
जी। जी। जी।
तो इस पे शांति की कोई बात नहीं है कि कैसे शांति फिर कायम की जा सकती, Ukraine और रूस के बीच बीच में कैसे बातचीत हो सकती, उसकी कोई जिक्र नहीं है।
जी।
पहला आपने दिखाया।
जी। और दूसरा मैं चाहती हूँ कि दर्शक ये भी देखें, क्योंकि जैसा आपने कहा कि आर्थिक प्लेटफॉर्म था, है तथाकथित तौर पे अभी भी, लेकिन यहाँ पर जो आर्थिक कॉपरेशन की बात है, क्योंकि चीन ने इस पर काफी ऐतराज जताया है और वह यह तीसरा डिक्लेरेशन है।
दूसरी
तीस, तीसरे डिक्लेरेशन के बारे में आप बताइए, क्योंकि इसमें दो चीजें, दो शब्द बहुत खास हैं कि डी रिस्किंग not D coupling, यानी क्या?
मतलब डीकपल नहीं करेंगे, मतलब चीन को हमारी जो आर्थिक व्यवस्था दुनिया में है उसको बहिष्कृत करने की कोशिश नहीं करेंगे, पर उससे अलग करने की बात तो है। डी रिस्किंग जब कहते हैं इसका मतलब क्या है, हम रिस्क अपने अर्थ आर्थिक व्यवस्था को कम करना चाहते, मतलब चीन से लेन देन हम कम करेंगे। तो हमारी जो सप्लाई चेन की बात होती है, कहाँ से इनकी बैटरीज आती है जो अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए इतना इम्पोर्टेंट है, कहाँ इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग होती है, एक बहुत बड़ा हब एप्पल्स के फर्क सबसे बड़ा हब चीन रहा है, कैसे यहाँ से हम डीकपल करेंगे इन सब चीज़ों का।
जी। हम्म।
डीकपल करने की जगह जो बातचीत लगातार चल रही है, उन्होंने कहा डी रिस्किंग, तो वही चीज़ थोड़ा सा अलग शब्दों में कहना कि हम अपना रिस्क कम करने के लिए अलग कर देंगे, पर इसका ये नहीं है कि ये संकेत चीन को जो मिला साफ है कि हम
हम्म। हम्म। जी। जिसको उसने लेके गहरा ऐतराज जता भी दिया और Japan के अपने जो एनवॉय हैं उनको बुला के नाराजगी जताई उन्होंने।
इससे भी जो और बड़ा है जो उन्होंने कदम उठाए, माइक्रॉन चिप्स की उन्होंने कह दिया कि हम नहीं लेंगे क्योंकि माइक्रॉन चिप्स में हमारे लिए इलेक्ट्रॉनिक स्पायनाज लेकर, सबोटाज लेकर इस तरह के खतरे हैं, तो माइक्रॉन चिप्स हम इस्तेमाल नहीं किए, इसको बैन कर दिया।
नहीं लेंगे।
तो ये बैन करने का मतलब यह है कि माइक्रॉन जो कि एक मेमोरी चिप से बहुत बड़ा उसका भूमिका है दुनिया की आर्थिक व्यवस्था में, तो माइक्रॉन के लिए एक बहुत बड़ा मार्केट यहाँ चली जाती है।
जी।
तो ये घोषणा चीन जैसे अमेरिका लगातार चीन पर ऊपर सैंक्शंस लगा रहे हैं, चीन भी इस बार सैंक्शन एक अमेरिकी कंपनी पे किया।
जी, तो दो चीजें जो दिखाई दी बहुत प्रमुख कि G-7 का जो आउटकम है, सबसे बड़ा आउटकम है, वह दरअसल दो तरह के युद्ध हैं, एक Ukraine की धरती में खेला जाने वाला और एक आर्थिक क्षेत्र में चीन के खिलाफ और रूस के खिलाफ। तो इस तरह से एक युद्ध भूमि को पुष्ट करता हुआ G-7 का ये पूरा समिट दिखा रहा है।
Ukraine रूस उसमें निशाने पे है, आर्थिक व्यवस्था चीन जिसके निशाने में है, तो दो तरफा जो लड़ाई है G-7 की वो हमें देखने को यहाँ मिल रहा है और उसमें कोई शांति की बात नहीं हुई, जबकि हो रही थी हिरोशिमा में, जहाँ पर लगातार दुनिया में पीस की बात कही जाती है।
जी। जी। जी, यहाँ मैं चाहूंगी कि दर्शक थोड़ा सा ये भी देखें कि इस बार G-7 में जो देश आमंत्रित थे, नौ देश भारत सहित आमंत्रित हैं और इसमें दो जो बहुत अहम है, आपने ब्रिक्स का चर्चा किया तो ब्राजील, लूला वहां पहुंचे और भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi वहां पर पहुंचे। तो ये जो ये जो दो अहम देश हैं, इनकी क्या कुछ भूमिका हो पाई? हम Ukraine की भी चर्चा कर रहे हैं, लूला की भी चर्चा Ukraine के समय शांति को लेके, और मोदी जी ने भी काफी Ukraine का और शांति की बात कही।
देखिए, Ukraine की प्रधान वहाँ पर प्रेसिडेंट zelensky ब्राज़ील और इंडिया के साथ बैठ के एक शांति की बातचीत होने की एक संभावना लोगों को लगा था यहाँ होगा, अगर ये G-7 चाहता तो, क्योंकि साफ है कि zelensky पूरी तरह से G-7 के द्वारा, ख़ासतौर से अमेरिका के द्वारा चालित है इस वक्त, क्योंकि उनकी पूरी आर्थिक व्यवस्था से लेकर पूरी लड़ाई करने की क्षमता सब कुछ इस वक्त नेटो से आती है, अमेरिका से आती है, तो उनकी एक दिन की बजट भी नहीं चल पाएगी ये सहायता उनको अगर न मिले। तो इसीलिए अगर G-7 की इरादा ये था कि शांति की कोई पहलकदमी की जाए, तो लूला भी मौजूद थे, मोदी जी भी मौजूद थे, तो इनको लेके पहलकदमी इसीलिए हो सकता था कि भारतवर्ष इस वक्त रूस से काफ़ी चीज़ें वो मुहैया करा रहा है, तेल
वाया रूट जा रहा है दुनिया के पास, जिसे लेकर अमेरिका पहले चिंतित कर रहा था।
पहले तो पहले तो इनकी खुद की तेल की जो आमदनी है, इंपोर्ट है, बहुत बढ़ गई है।
जी।
पहले एक दो परसेंट हुआ करता था, इस वक्त तीस परसेंट से भी ज़्यादा है। तो और उसको रिफाइन करके यूरोपियन यूनियन को भी वो बेच रहा है, पर उसकी खुद की ज़रूरत भी पूरा कर रहा है।
जी। हम्म।
तो इसीलिए रू, रूस के लिए भारतवर्ष की एक अहमियत है।
लूला ब्राज़ील में रूस के साथ बातचीत कर रहा है, तो ये दोनों देशों की संभावना है बीच बचाव करने।
और क्योंकि दोनों ही देश इसलिए भी अहम हैं Ukraine के संदर्भ में, क्योंकि दोनों ने ही अमेरिका के जो सैंक्शंस थे उसे उस तरह से फॉलो नहीं किया और दूसरा रास्ता निकालने की भी कोशिश की।
देखिए, निशाने पे भारतवर्ष भी है। बोरेल जो यूरोपियन यूनियन के एक प्रवक्ता है, वो आके हमें धमकी दे के गए हैं। तो भारतवर्ष के ऊपर जो आर्थिक सैंक्शंस है वो लगाने की बात तो नहीं हुई है, पर वो खर्ग जो कहते हैं हमारे सर पे है, तो इसीलिए तलवार लटकी हुई है।
जी, तलवार तलवार लटकी हुई है।
तो भारतवर्ष और ब्राज़ील दोनों बीच बचाव करने की स्थिति में है, ये लोग समझते हैं। पर हिरोशिमा की इस जो भूमिका हो सकती थी,
जी। हाँ, क्योंकि वो भी ज़रूर है कि दर्शक देखें कि जो ये तो तस्वीर है समिट के बाद का जो एक डिक्लेरेशन हुआ जिसमें तमाम लोग जिन लोगों ने शिरकत की वो अगर हम हिरोशिमा वाली तस्वीर देखें, क्योंकि हिरोशिमा जब हम बात करते हैं तो मुझे लगता है दर्शकों के दिमाग में भी एटम बम, भीषण विभीषिका, मतलब ऐसी विभीषिका जो दुनिया ने नहीं देखी कभी, ना पहले और ना ही वो बाद में देखना चाहते हैं। यह वह तस्वीर है उस मेमोरियल की जहां तमाम लोग गए भी। यहां जाकर भी कुछ शांति की बात नहीं होना।
नहीं, ये तो एक फोटो ऑप के रूप में रह गया, क्योंकि हिरोशिमा की जो नाभिकीय अस्त्र एटम बम की इस्तेमाल की तस्वीर है हिरोशिमा, जिसमें नागासाकी भी शामिल है, दूसरा शहर है Japan में, दोनों शहर को इस वो क्या कहते हैं न्यूक्लियर बॉम्ब्स गिराए गए थे दोनों जगहों पे, अमेरिका ने गिराया था, और इसमें इतने लोग मरे जिसकी संख्या आज भी करना मुश्किल है क्योंकि उसका असर लंबा रहता है, पर दो लाख चालीस हज़ार के लगभग शायद लोगों की मौत हुई है।
अमेरिका ने गिराए थे जी।
तो वो एक दो साल में बॉम्ब में जितने इमीडिएटली मरे इसके बाद में। इसीलिए हिरोशिमा में जो मुख्य बात हमेशा होती है कि नाभिकीय अस्त्रों से कैसे मुक्ति मिले दुनिया को, कोई कदम नहीं उसकी, उस पर कोई बातचीत नहीं, जंग की बात ही यहाँ पर रही।
हम्म।
और हिरोशिमा की जो अहमियत है जिसमें इतने लोगों को मारे गए थे, आज तक कोई अमेरिकन प्रेसिडेंट उसके लिए Japan की लोगों के पास सामने माफ़ी नहीं मांगा।
माफी भी नहीं मांगा।
आज भी कहते हैं कि हमारे लिए ये ज़रूरी था कि हम इसको दिखाएं। और लोगों ने जो कहा है हिरोशिमा का अहमियत ये नहीं है कि दूसरा विश्व युद्ध इससे बंद हुआ, पर ये तो कोल्ड वार का पहला ये क्या कहेंगे पहला अंक था, क्योंकि नाभिकीय अस्त्र इस्तेमाल करके अमेरिका ने बता दिया कि हमारा अब कोई प्रतिद्वंदी नहीं है, तो हम दूसरी दुनिया पे एक छत्र आधिपत्य कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी। तो ये बहुत ये बहुत दुखद रहा। एक चीज़ मैं आपसे और जानना चाहूँगी और ख़ास तौर से मुझे लगता है कि हमारे दर्शक भी जानना चाहेंगे, जितनी भी G-7 पर खबरें हमने देखी, भारत में देखी, उसमें हमने मोदी जी, मोदी जी और मोदी जी को देखा, कैसे हाथ बढ़ा रहे हैं, कई जगह कोई हाथ नहीं मिला रहा, ये भी तस्वीर दिखाई दी। भारत की क्या भूमिका थी, क्योंकि भारत तो G-7 का सदस्य नहीं है, इनवाइटी देश था, बाकी इनवाइटी देशों की तरह से ही। तो ये जो मोदी जी के इर्द गिर्द खबरें रही, तो हमने हासिल क्या किया, हमने किया क्या वहां पर?
देखिए, ये खबर तो ये तो बताना मुश्किल है, क्योंकि जहाँ तक जो क्या कहेंगे कम्युनिकेज आए हैं उसमें और किसी देश की तो खबर नहीं है। जो मैंने कहा था zelensky साथ बैठ के अगर कोई पीस की अगुवाई करने की संभावना थी लूला और मोदी जी मिलके, तो वो भी हमको देखने को नहीं मिला। तो G-7 की इस इनवाइटीज पे एक शामिल होना ये बहुत बड़ी बात नहीं है, तो बहुत सारे देश शामिल हुए हैं इसमें। तो मुझे मेरे ख्याल से इस इसमें कोई ऐसी कदम नहीं ली गई जिसमें मोदी जी के कोई खास महत्व देख देख पाए हम। तो मैं कहूँगा ये G-7 की इशू है, क्योंकि G-7 जिनको बुलाया था, किस मकसद से बुलाया था वो हमें नहीं मालूम।
हम्म। जी।
लगता है मकसद यही था कि दुनिया को दिखाना चीन के खिलाफ और रूस के खिलाफ खड़े करने वाले हम इन इन दोषों को इकट्ठा किए, और उस पर साफ है कि हिंदुस्तान, ब्राज़ील दोनों रूस के खिलाफ नहीं है।
इतने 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 लोग हो सकते हैं।
चीन और हिंदुस्तान के बीच में, भारतवर्ष के बीच में तनाव है, पर ऐसे कोई पदक्षेप भी हम नहीं लेना चाहते जिससे अमेरिका के साथ आप गठबंधन करके हम लड़ाई, चीन की लड़ाई में शामिल हो, जो ऑस्ट्रेलिया करने के लिए तो तैयार है, पर क्वाड देशों की एक सामरिक रूप देना भारतवर्ष नहीं चाहता, वो अभी भी बरकरार है।
जी, क्योंकि यहाँ पे आपने क्वाड का जिक्र किया, ये क्वाड देश हैं। दरअसल क्वाड की भी बैठक होनी थी, लेकिन ऑस्ट्रेलिया में होनी थी, सिडनी में होनी थी, जिसकी तैयारी थी, लेकिन biden वहां नहीं गए।
ऑस्ट्रेलिया में होनी चाहिए।
तो ये फोटो शूट हुआ वहां पर जिसमें क्वाड के देश के नेता बैठे, बैठे, लेकिन लगता नहीं कि कुछ ठोस पहल हुई और biden का बहुत दिलचस्पी भी क्वाड में दिखाई नहीं दी।
तो साफ है कि क्वाड का जो सामरिक रूप देना चाहते हैं वो हुआ नहीं। भारतवर्ष उसमें सामरिक रूप में उसमें घुसने के लिए तैयार नहीं है। ये एक्चुअली एक हिसाब से भारतवर्ष की जो राजनीति रही है, जो विदेश नीति है, वो साफ है। इसीलिए ऑक यूएस की बात होती है यहाँ पर, ऑस्ट्रेलिया, यूके और अमेरिका मिलके Indo-pacific ओशन को कैसे कंट्रोल करेगा, तो क्वाड के जगह पर वो इस वक्त सामने है।
हम्म हम्म। जी। हम्म। इसी के साथ साथ एक और अहम बैठक रही जिसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi जी पहुंचे पापुआ न्यू गिनी में, और यहाँ पर दूसरे ढंग की तस्वीर भी हमारे सामने आई। मैं खाली आपसे जानना चाहती हूँ कि जो India Pacific island cooperation है, जिसका भारत एक बहुत अहम हिस्सा है, और वो सारे देश, हमने बहुत कोशिश की है अपने नक्शे में उन तमाम छोटे-छोटे देशों को दिखाने की, चिन्हित करने की, जिन्हें वैसे दर्शक नहीं देख सकते किसी भी मैप के जरिए। ये न्यूज़ क्लिक की खास मेहनत है, इसमें आप तमाम लोग देख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि थोड़ा जूम भी किया जाए इसको। और ये बताइए कि जो तमाम छोटे-छोटे देश हैं और भारत, ये जो समिट हुआ, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है?
देखिए, इसकी अहमियत तब समझ सकते हैं अब जब जाने कि अमेरिका का इस Indo-pacific एरिया में इसका निशाना कौन है। इसका निशाना है सरासर चीन, इसका निशाना है।
चीन।
और जो आप क्या कहते हैं ना, आप साउथ China सी, इन सब चीज़ों को लेके जो बातचीत होती है, मलाक्का स्ट्रेट्स है जो कि एक नैरो चैनल है जिससे तेल जाती है दुनिया की चीन की तरफ, तो इसको कौन कंट्रोल करेगा, इसके लेके लड़ाई रहती है। और इसीलिए ये जो आगे जाता है, साउथ कोरिया है, Japan है, चीन है, तो ये जो पैसेजेस है इसको कौन कंट्रोल करेगा, ये लड़ाई है।
जी।
और इसके साथ साथ जो लार्जर लड़ाई है कि इस इलाके को, समुंदर के इलाके को कौन कंट्रोल करेगा, तो समिट हुआ पापुआ न्यू गिनी में, जो एक ज़माने में ऑस्ट्रेलिया की कॉलोनी के रूप में रहा है, और ऑस्ट्रेलिया अभी भी उस पर बहुत सारे और तरीके से कब्जा अपना करना चाहता है।
जी। या यहाँ की कॉलोनी के रूप में रहा है। जी।
तो ये इन देशों की जो ऊपर असर अगर पड़ सकता है सामरिक रूप में, मिलिट्री रूप में, इसलिए ऑस्ट्रेलिया एक अहम हिस्सा है और दूसरी तरफ Japan है कि ये जो है काफ़ी इम्पॉर्टेंट हिस्सा है।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये उद्देश्य ये है कि Japan तो है ही अमेरिका के साथ, उसको तो नेटो का दर्जा देने की बातचीत हो रही है, और ऑस्ट्रेलिया और यूके के साथ, यूके क्योंकि पुराना कॉलोनियल पावर रहा है इस इलाके में, तो इनको मिला के इस एरिया को कैसे कंट्रोल करे और इंडिया को ऐसे एक जगह पे प्ले करने के कहे कि चीन के खिलाफ काउंटर बैलेंस करने के लिए कोशिश है।
जी। जी। हम्म।
तो इसीलिए Indo-pacific फोरम, जिसमें biden भी एक वक्त आने की बात हो रही थी, वो नहीं हुआ।
जी। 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 और हमें भूलना नहीं चाहिए कि पापुआ न्यू न्यू गिनी को उस समिट में भी बुलाया गया था, G-7 में वो भी इनवाइटी देश था यहाँ पर, मतलब दो देश तकरीबन कुक आइलैंड्स भी थे वहां पर, तो दो देशों को G-7 में भी आमंत्रित देशों में रखा गया था। तो यानी इस इलाके पर काफी नजर है।
देखिए, थोड़े छोटे छोटे द्वीप द्वीप हैं, इस पे करीब करीब अमेरिका के निशाने पे बहुत सारे ऐसे द्वीप चलते हैं क्योंकि वो आर्थिक रूप में अमेरिका पे डिपेंडेंट है। पर जो ही चीन की शक्ति बढ़ रही है आर्थिक रूप में, इकोनॉमिक पावर इस वक्त चीन की अमेरिका से इसीलिए ज़्यादा है कि अस्सी प्रति अस्सी प्रतिशत देश दुनिया में उसका सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर चीन है।
ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं। जी।
रू पहले बीस साल पहले अमेरिका हुआ करता था, अस्सी प्रतिशत देश अमेरिका के साथ।
जी, जो हमारे दर्शक देख भी सकते हैं कि कैसे नक्शा बदला है। जी,
तो ये जो बदला है इस पे इन देश अभी भी इन पर अमेरिका का इन्फ्लुएंस है, ऑस्ट्रेलिया के इन्फ्लुएंस है, तो वो चीन के साथ न जाए और इंडिया को
और भारत इसमें और भारत इसमें भूमिका अदा करे,
अदा करे, तो वो इकोनॉमिक रूप में क्वाड और Indo-pacific islands का वो प्ले करना चाहते हैं चीन के खिलाफ। तो उस कंपटीशन में हम कितना दूर जाएंगे, हम क्या करेंगे, वो देखने की बात है, क्योंकि साफ है कि हमारा आर्थिक संबंध जो चीन से है, चाहे उसमें तनाव हो, पर दोनों देशों के लिए अभी भी बहुत अहमियत अहमियत रख अहमियत रखता है।
जी, बहुत जरूरी है। जी।
इसीलिए कितना हम प्ले करेंगे, कितना नहीं प्ले करेंगे, वो देखने की बात है। और यही कहेंगे फॉरेन पॉलिसी यही होता है, कैसे कंपटीशन करें।
जी। जी, करेंगे। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बहुत साफ है जो G-7 से उभर कर आई, वह यह कि ये जो ताकतवर देश हैं, दरअसल यह किस तरह से युद्ध को बढ़ावा दे रहे हैं। शांति की इनके यहाँ कोई जगह नहीं है। और इसके साथ-साथ जो दूसरी मीटिंग हुई, जो India Pacific island cooperation की मीटिंग हुई, वहां पर जिस तरह से चीन के बरक्स भारत को खड़ा करने की जो पूरी कोशिश है, क्या वह हमारे और आपके लिए एक शुभ संकेत है? जिस तरह का फोटो ऑप, जी हां, तस्वीर तस्वीर और तस्वीर, जिसमें सिर्फ मोदी जी और मोदी जी और मोदी जी दिखाई देते हैं, दरअसल वह अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति से, उस सच्चाई से बहुत दूर है जो घट रही है, क्योंकि घट रहा है युद्ध के पक्ष में तमाम देशों को एकजुट करने का अमेरिका का एजेंडा, नेटो का एजेंडा। इस पर चर्चा सिर्फ और सिर्फ आप हमारे साथ कर सकते हैं, न्यूज़ क्लिक पर कर सकते हैं, पड़ताल में देख सकते हैं। यह गंभीर विश्लेषण जो बहुत जरूरी है दुनिया में शांति और अमन को कायम करने के लिए। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की। शुक्रिया।